जीना सुरीन एक ब्रेक के बाद हम आपी खिदमत में दुबारा हासर हैं हमारे वो बहन भाई जो हमें कॉल कर रहे थे ब्रेक के दौरान या ब्रेक से पहले वो दुबारा कॉल कर सकते हैं उनके लिए जो है फॉन लाइन खुली हुई है आपकी राय हमारे लिए बहुत ही मौसरम होती है और आई डिसकेशन को एक निया रूप एक निया रंग मिल जाता है आपके शामिल होने से तो शामिल होते रहिएगा जी नाजरे आज का हमारा टॉपिक अल्ला ताला पर यकीन जिसे कहते हैं यकीन कामल उसकी हम बात कर रहे हैं और उसकी बुनियाद कहां से शुरू होती है और इनसान को काम्याबी की किस मंजल तक ले जाता है इस पर ही हम आज बात करेंगे बिल्कुल तो हमी बिरेक बजाने से पहले हमारी बात हो रही थी कि उस टीवी डिसकेशन के उपर बात यहां पर हमने छोड़ी थी कि एक बहुत मैं नाम नहीं लेना चाह रहा हूं कि जरुबत इंतकाल भी कर गए नाम क्यालूम है दुनिया जानती है बहुत दुश्मन एहले बैत किसम का शखस वो टीवी पर बैठा वा था लाम अर अपने जमाने में बहुत बड़े आधे पर रहा और उसने ये तमाम तालिबान वालिबान बनाये और 30,000 मौमने को कतल कराया भावियां में एक रात में 30,000 लोग قतल कि गए गए तो उसे एक सहफी सवाल कर रहा था बार बार के अगर आप आप देखें इस ओधे पर ते अगर अमरीका ये कर रहा था आपको क्यों नहीं आप दे क्यों नहीं किया ना रह सका, कहने लगा, मेरे पास इमाम उसान स्लाम में कलिजा थोड़ी है मैं क्या करता हूँ अभी मैं इसको कंपलीट करूंगा स्लाम अलियकून भाया वालेक्म असलाम अलियमोसी भाई, मेरी बहन को भी स्लाम अलियक्म और मौलाना साब को भी मौामद अली लिड़ना चनाब खुश्चामदीद मौलाना साथ मैं बड़ी अच्छी बात फर्माई कि कुछ काम रब ताला ने करने होते हैं और कुछ काम हमें करने पड़ते हैं जिस तरह अभी मेरी बेहन ने एक अपना आप नभी पास असलब की हदीसे पास ना रही थी कि चालीस घर राइट लेट आगे और पीछे फिर अब महमद अली ने काम ये करना है कि अगर अपनी गाड़ी का हारन बजाएगा तो चालीस घरों से ज्यादा दूर जाएगी उनको तकलीफ पहुंचेगी अब मुझे इसकी अहतियात करनी पड़ेगी यानि कि आप नभी पास असलेम उस वकत के जमाने में जहां तक इनसान की अवाब जाती थी उसको तकलीफ पहुंचती थी या गाली गलोच करते थे तो दूसरे नेवर को तकलीफ पहुंची थी अब महमाद अली की गाड़ी के हारन से दूसरे नेवर को अपना तकलीफ पहुंच दिये तो कुछ काम हमें करने पड़ेंगे इन्शाला ताला तो मौराना साथ चले गए उनसे मैंने एक सौाल तो पूछ रहा था जो बहुत ही है था जिसको हमने छोड़ दिया कि दो वीक पहले अबामा साथ ने एक बिया था कि लिबिया के अंदर यॉरप ने एक मैस छोड़ दी है और उसी फोरण बियान के बाद अबामा साथ के बियान के बाद फोरण ही रशीन फोजों का वापस जा रही है ये क्यों ये बहुत बड़ी बात है इसके ओपर जब एराक की जंग हुई थी उस वकत मेरे डैडी ने एक बात कही थी उस वकत मैं डैडी से सियासी गुफ्त को हो ली थी तो मैंने उसके ओपर थोड़ा सा नहीं यकीन किया था डाउट था लेकिन आज उनकी बात पूरी होगी ये मैं किसी और बात में कौँँगा के अबामा साथ ने बियान क्यों दिया और रशियन पौजी क्यों वापस गई छीक इसके उपर बात करेंगे इसके उपर इंशार दल्ब बात करेंगे लगर किसी दूसरे प्रोग्याप में करेंगे चोटी सी जो वह अपना बात की थी अगर आप अपना अगर टाइम है तो वो मैं छोटा सा वि्रत बता सकता हूँ बिस्मिणल्לה बिस्मिणल्לה लोग के जिनके गर में रिज्क नहीं है जिनके गर में तकी नहीं है यकीन जानी जब मेरी बहन बात कर रही भी वह ..... अमिया का कॉल ब्यान करई वह बेलशेय साथ का दे थे और दूसर ने श्क ने कहा से अमाम आप प्री यसी मेहनत करें तो मैं उस वक्त अपने पौदों को पानी दे रहाता तो यह निंगागी बात यह है कि यह जुँँभात ये महीना जो मार्च का महीना हा सीड लगाए जो कि मैंने अभी लगा दी है अपने गार्डन में तकरीवर 5-6 सीड लगा दी है उसके साथ यहां से शुरू करें बिस्मिल्ह पढ़ें यह गैर मुस्लमानों के लिए यह नहीं कि वो मुस्लमान हो जाएंगे बिस्मिल्ह पढ़ें और उसके अंदर लगाएं च था और इंशालला जो भी इंसान अपना फाल दर्द दस्त लगाते हुए अपने जो लोकल आपके नेवर मुस्लमान है उन से पूछ लीजिए गा जो भी यह विद्द करेगा और पौदा लगाएंगा इंशालला इंशालला तला मेरी जहां जहां आवाज जा रही है मैं यकीन से कहता हूँ कि उसके घर में रिज्क आएगा और जिनके घर में सकून नहीं उनके घर में सकून मी हो जाएगा और फिर जो पौदा लगाएंगे उस पौदे के उपर देखना प्रिंदे आके बैठेंगे क्योंके वो तस्वी करते हैं यह जो अपना जितने भी द उसके उसे रस चूसेगी वो भी तच्वी करेगी तो उसका सारा का सारा अजर आपको मिलेगा रब ताला ने हमें यह जमीन डे दी है उसने पौदे लगा दे और अब हमने आगे काम हमारा काम है हमने भी कुछ काम करने हैं तो इन्शालला ताला ये अथमा के देख लीजियेगा आज से मैं अपना कितनी बड़ी कसम खाओ मुझे नहीं समझ आ रही लेकिन मुझे एक महीने के बाद वो जिसके घर में रिज्क नहीं है जिसके घर में स्कून नहीं है एक महीने बाद हदाय महामद अली तुमने ये विट बनाया था हमने किया और इसके ओपर हमारे घर में रिज्क नहीं आया और स्कून नहीं हुआ मैं आपको कॉल करना चोड़ दूँगा जिजाकर मुला खैर अली भाई और मेरी भाई मुझे टाम देने का बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया रेसिश ते घर में आये कॉल करना भमें चोड़नें भी हमारा के खुसूर है ठीक है एक और कॉलर को शामिल करेंगे अस्सलाम अलेकुम रहमत अलाएग्ट आपास जो है टीवी की अपने बंद कर लीजी प्लीज और हमारे साथ बात कीजी डारेक्ट असलाम अलेकुम रहमत कर रफुजिया यकीन आपका तातक है ल्लहक की जाद पर यकीन का अमल इसे कि रुबह यह बशर को है लाजम के हिम्मत नहारे जहां तक हो काम आप अपने सवारे खुदा के सवाद छोड़ दे सबसारे के आरजी जोर औरकम्सोर सारे जे सब मिटने वाले हैं आर जी हैं अल्ला की जात पर इसे लिए आल्ला माने जो इसे को लिखा है यकीमौकम अमल पे हम महबत फात्रे आलम जहाद जिन्दगानी में हैं ये मगनों की शेमशीर है बैस चक्षक्यमौक सबसे पहले अल्ला की जुकिन पर इमान है नाम इसी का है कि अल्ह तल्ह की जाफ़े सबसे पहले कामल यकीन और उसके बाद इनसान अपने पाम करे और यह जहां तक मुम्किन हो वो पहले यह समझ सोच ले कि जो मैं काम जो कर रहा हूं जो तरीका कार मैं अपना रहा हूं क्या यह हाग का रास्ता है क्या यह सही रास्ता है जब उसे यकीन हो जाए तो फिर मुड कर वापस नहीं देखना फिर उसे अपने काम में लेकन यह यकीन की एक अफ़े दूसरी यकीन की यहाद है जो किया कुछ ना प्रॉसा है कि खाने को मिल जाएगा, पीने को मिल जाएगा, ऐसा नहीं है, अल्ला वर्माता है, तुम अपनी कोशिश करो, मुज़र के पास एक सावी है, सारी मुझे खासी हो रही है, सावी आया, तो आपने पुछा, गोड़ा कहां छोड़ा, जोने का, पास लाओा, आल्ला के तुक्ल पे छोड़ाया हूँ, तो भरमाया गया, पहले अपना काम करते, पहले उसे बानते, और पिर तुक्ल करते, तो एक स्बार बानते, तुम उसतरे इससन बात को समझ़ ले, और Allah ताला की जात पर यकीन रखे तो इंशाब्ला बेतर होता है और यही आजानीद का असूल यही है कि आजापल चे जात पर सब एतना खनू से दिल से यकीन सादगों कामन होणा चाहिए यह उस हाद को पंच छाता है इन्सानों сोय कीन से जतना यगीन होगा, इतना ही उसके आमल में फाइदा भी होगा, इतना ही उसके आमल कारगार भी होगा, वरना बेयकीनी और इस आमसे में अलाप आला की जाद से तो बहाराल गतन ये ना मुम्किन है कि इन्सान कहीं जरा सा शायबा भी रखे, लेकर, हाँ, अल्लाह मसबब असबाब है, एक सबाब का जरीया है, एक तरीका पैदा करदा है, जब हम आइम ताहरीन की कोई मनत मानते हैं या कुछ करते हैं, तो वो खुट तो तश्रीफ नहीं लाते, लेकन असबाब मौया कर देते हैं, ऐसे आलाप हो जाते हैं, दर जनुम सारे हैं जिंदगी में सब्सानेद को ञ foliage मनों है, जजा करें अको बश्राइब करने करेंगे, एक assignments का में खोधा हैं अजीनामा पर को समया हैं, जी एक श्राइबा समय करेंगे, वनोह संक्रीब घ।, पॉट बहुत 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 शक्री आपको, विश्याला बड़ा लगर नाखा उम्दा और मैं हंसराय नहीं था है, कि माम्साली भाई… बातें बड़ी खुबसूरत करते हैं, माशाला बड़ी पाइदार बात ठी है! लेकिन उनकी जो शरायत होती है था वो बड़ी ऍजीव सी होती है वो जो शरायत पैसा करतेते हैं ले कि मैं सेलाम छोड़ दूंगा या में टेलिफुन करना छोड़ दूंगा तो मैं जो मैं इस बात पर खूझत गहरता हूँ ममदली भाई, क्या आप मुस्तकिल मजाज एं भी के नहीं के बातों की हथ्यागी मुस्तव मजाज हैं या हमली तोर भी ऑगर हमली तोर प्वे इसने ये ना किया तो मैं यह कर दूंगा jeśli यह ना किया तो मैं यह कर दूंगा वह सोचता है कि इसने यह नहीं किय गल्त किया तो मैं इसको ठीक करवा के चोड़ूँगा और करके चोड़ूँगा और इस पर मेहनत करूँगा क्योंके मायूसी गुना होती है तो आज आपका टापक है अल्ला की जात पर यकीन एकामल मेरे बाई एक चोटी सी मसाल है अगर कोई आप समझना चाहें तो एक बच्चा साथ वो मौलवी साथ के पास गया उसने का मौली साथ मैंने इमत्हान देना है तो आप मुझे ऐसा करें कि अल्ला के तरफ से कोई ऐसी चीज़ मुझे दे दें कि जो मैं करूं तो मैं पास हो जाओं उनने एक वजीफा दे दिया चोटा सा करता रहूँ अब उसने क्या किया कि सबूग की पढ़ाई तो बंद कर दी और वजीफे पर लगा रहा और वजीफा ही करता रहा इमतान दिया वो फेल हो गया मौली साब के पास आयार का मौली साब आपने वजीफा दिया मैंने वजीफा किया तो मैं तो फेल हो गया तो मैं तो पढ़ाईगा क्या किया वो तो मैंने उस दी नहीं छोड़ दी ती जब साब ने मुझे वजीफा दिया तो मेरे बाई जब कर भाभ आपम असल काम पर मेर नहीं करेंगे और इसके साथ एल्लह की दवा मांगे उसकी आल्लह की रहमत पर मु՝ इंधार के तलबगार निंहाँ करीज़ काम इसक मतबार लुँह क्राव रहे हैं 2010 कोवें थे तो एक में अमेरिकन थे एक में फरिष्टे बैखे हुए थे मीटिंग कर रहे थे लामिया से तो नीचे से फून आया कि अमेरिका में इसलाब आ गया तो लामिया ने कहा पूछा है फरिष्टों ने क्या करना चुप करके बैखे रहो अब दूसरी दफ़ा फिर फून आया तो पता लगई यॉर्प से आगया तो वहां भी यह कुछ हो गया उना का चुप करके बैच रहो अपता चला जी क्या पाकिसान में भी आगया है उना का एलमर पैनो और चले जा अव्ला ने हुकम लिया फ्रिष्टों से पूछ आलमिया पहली दो दफ़ते आपने नहीं कहा आप क्यों कहा है उना गया चुछ कंच कर लेंगे इनना उनना सब मेरे परी रखा हुआ है यह साथ मेरे परी असलिए इन उनना सब कुछ करना नहीं है तो मेरे बाइं जब तक वो खुदा ने उस कौम की आलत नहीं बदली ना जिसको क्या लो अपनी आलत के बदलने का जब तक वो अपने हालाद खुद नहीं बदलोगे तब तक आप गामयाब नहीं होगे आप अलाँ पेड़ा करो जरूर करो उसके रह्मत को तलबगार बनाओ उसके रह्मत के लेकिन अपने इसात बी इंसाथ करो के अपने क्या करना है यानि अपना गाम खुद करो और उसके बाद उससे अपना गाम खुद करो और उसमें अल्ला की रजा को मंगो और अल्ला की रजा पे करोगे तो और बेतर हो जाएगा और दूसरी बात यहा है कि यकीने कामल के लिए मेरे बाई मैं जल्दी खतम कर देता हूं यकीने कामल के लिए हमें दो चीज़ों को देखना होगा दो चीज़ों को देखना होगा यकीने कामल पे पहले तुम्हें है कि हमने तोहीद को पहचानना है हर इनसान अपने जेन के मत तावक तोहीद को पैचानता तो है, एक अवरत की बुड़िया, तो वो बैकी रही थी और सूत कात रही थी, तो वो कह रही थी, अला मिया, कभी तु मेरे पास हो, मैं तेरे सर में कंगी करूंगी, तेरे सर पे तेल लगा, तेरे अच्छे कपड़े बना, यानि उसके पास जि है कि पहले तुहीद को पैचानने के लिए, आपने रासते इख्तियार करने हैं, उन को देखना है, घुनोंने तुहीद को पैचाना, आप देखो आल-ः-म॰हुम्मद किस त्रीके से तुहीद को पैचाना, कि सच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् उन्होंने तोहीद भट जा ने के लिए यह रासता है, इस रास्ते को अपनाओगे तो आला पे यकीन भी आज़ए हो और ये रास्ता बताने वाले ने ले पाई हैंगे, तो हम प्रसमा बाद हो इसे अफ़ उल्ल ही पाईगे हो गया और अपनी बात को मुकमल कर लो कि जब उससे एंकर ने बार बार का तो वो फट पड़े थे कि मेरा जिगर मेरे पास कहा ऐसा जिगर हो तो इमाम हुसे असलाम के पास था तो उसके अंदर देखना ये है कि दोस दुश्मन सब मिलके है जब हकीकत की बात करते हैं तो वो सेद शुहदा ने जो मिसाल पेश की अमली दमूने आँ अमली दमूने आप कहें जी वो तो ला के ला की तरफ से मक्सूस थे हुज़त खुदा थी जनाब जानब सलाम अल्ला लिया गाजिया बिल फजलिल अल् जलेवे खेमों की राक के ओपर शुकर खुदा करना इस से बढ़के और इनसानियत के पास नमूना पेश करने को क्या है होई नी सकता है यह आखरी हदे हैं तो जब हमारे पास यह उस्वा कामला मौजूद है तो हम इनकी तालिमात की रोशनी में क्या खुदा के ओपर कामल यकीन पैदा नहीं कर सकते हैं क्या वज़ा है कि हम छोटे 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 इमताहनात चोटी छोटी चोटी आजमाईशों के आने से अपना इमान को बैठते हैं और अजीब बास लोग कुफर बखना शुरू आते हैं हमें देखना होगा बार बार इन शक्सियात को मुहमद आले मौमद की पैर भी करनी होगी उनको पढ़ना होगा संभना हो खाली है नहीं कि नाम शून लिया थो हमारे जो हमारे जो मुझ्रू मांते हैं जह पैर भी करनी होगी livres है तो हम एक प्रैक्टिकल इनसान मद के सामने आ सकते हैं जी नाथरई इसमें कोई शक्त नहीं और को भी अल्ला की मर्जी के मताबिक उन में अपना करदार जो है वादे कर सकें और नाजर मारी प्रोग्राम का जो वक्त है वो भी खत्म हो चुका है और आप हमें अजादत दीजिए अपना और अपने अर्दिकित रहने वालों का बहुत सा ख्याल रखेगा असलाम उलाइकूम वर्हमतुल्ह वर्कातुम्